हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं पंकज अग्रहरी आप लोगों का Agra Hari Academy पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग सीखने वाले हैं भाग के बारे में। चलिए हम लोग देखते हैं भाग क्या होता है। चलिए हम लोग सॉल्व कर भाग देखते हैं क्या होता है। जैसे कि अगर आपको कहीं भी इस तरह का चिन्ह देख रहा है तो इस चिन्ह किस चीज़ का होता है? ये भाग का चिन्ह होता है। किसका चिन्ह होता है? भाग का। और अगर हमारे पास कोई संख्या इस तरह से लिखी गई है ए अपान बी के रूप में, तो इस बी से ए में क्या किया जाता है? भाग किया जाता है। किससे? बी से ए में भाग किया जाता है। तो चलिए एक बात और समझ लेते हैं। जैसे देखिए, अगर कोई संख्या इस तरह से दी गई है, यहाँ पे ए दिया है, यहाँ पर बी दिया है, तो इस ए संख्या से बी में क्या किया जाता है? भाग किया जाता है। और इस ए को हम लोग क्या कहते हैं? इस ए को हम लोग भाजक, बी को हम लोग भाज्य, और यहाँ पे जो संख्या आती है उसे हम लोग भागफल, उसे हम लोग भागफल। और जब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर जो नंबर आता है उसे हम लोग शेषफल कहते हैं। और एक बात आप लोग यहाँ पर जान ले ली, जान लीजिए, जो भाज्य होता है, भाज्य बराबर होता है भाजक गुणे भागफल और धन शेषफल के। किसके बराबर होता है? धन शेषफल के, ठीक है, धन शेषफल। चलिए अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। चलिए अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को अब हम लोग। देखिए, अब जैसे यहाँ पर कुछ संख्याएं दी गई हैं, हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है। जैसे अगर हमारे पास कोई इस तरह का नंबर दिया है और समझिए हमको इससे भाग देना है, या फिर कोई ये दूसरा नंबर दिया है, हमें इसको सॉल्व करना है। ए फोर है, हमें इसमें समझिए भाग देना है सिक्सटीन से, या फिर हमारे पास कुछ इस दूसरी तरह की संख्या दी गई है और हमें भाग देना है इससे। चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं इसको। चलिए देखिए, भाग देने का हमारा जो रूल होता है, सबसे पहले हम इस नंबर में देखेंगे तो 15 से हम लोग इसमें भाग देंगे 96 में। और भाग देने का तरीका क्या होता है कि हम 15 से जब छियानवे में भाग देंगे तो ये जो 96 है, जब हम लोग 15 का पहाड़ा पढ़ेंगे तो हमारी जो वैल्यूज हैं वो 96 से क्या होनी चाहिए, या तो 96 के बराबर हो और या तो 96 से छोटी होनी चाहिए, ठीक है।
चलिए अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, पंद्रह छक्का नब्बे करेंगे, पंद्रह छक्का नब्बे करेंगे और इसमें से इसको घटा दे, इसमें से इसको घटाएंगे तो यहाँ पर छः आ जाएगा और यहाँ पे नौ में से नौ घटा देंगे वैल्यू कुछ नहीं आएगी। अब हम लोग इस नंबर को उतारेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटी फोर। अब पंद्रह से हम लोग चौंसठ में भाग देंगे तो पंद्रह चौका साठ हो जाएगा। अगर पाँच बार लेकर के जाएंगे ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए हम लोग चार बार लेकर के जाएंगे। कितने बार? चार बार। चलिए अब हम लोग इस संख्या को यहाँ पर उतारेंगे। अब कितनी बार जाएगा? सिर्फ और सिर्फ तीन बार। तो पंद्रह तिया कितना हो जाएगा? पैंतालीस। और इसको हल कर लीजिए, आठ में से पाँच जाएगा तीन और यहाँ से कैंसिल। हमने एक चीज़ आपको बताई थी, ये जो ए भाज्य है अगर हमें ये प्राप्त करना है तो इस संख्या को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे इस संख्या से, और जो आएगा उसमें क्या ऐड कर देंगे, ये जो हमारा शेषफल थ्री है उसको ऐड कर देंगे तो हमारा भाज्य मिल जाएगा। चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमें 86 में भाग देना है 16 से, तो कैसे देंगे? हमें 16 का पहाड़ा इस तरह से इतनी बार लेकर के जाना है ताकि वैल्यू हमारा जो मल्टीप्लिकेशन है, यानी कि जब हम 16 से छियासी में भाग दे रहे हो तो छियासी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम भले हो जाए। तो इस तरह से हम सोलह पंचे अस्सी करेंगे, पाँच टाइम फाइव टाइम्स लेकर के जाएंगे तो यहाँ पे सोलह पंचे अस्सी हो जाएगा और यहाँ से हम लोग छः लिख लेंगे, एट में से एट जाएगा वैल्यू जीरो हो जाएगी। यहाँ पे हम लोग फोर राइट करेंगे। अब सोलह चौका चौंसठ चार बार भाग जा रहा है, यहाँ पे चौंसठ आ गया, इसको हम लोग कैंसिल आउट कर देंगे। अब यहाँ से हम लोग एट उतारेंगे, एट उतार लीजिए। अब देखिए क्या हो रहा है, अब भाग तो जाएगा नहीं, यही एट हमारा क्या हो गया, शेषफल हो गया। चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमें 86 में भाग देना है 14 से, तो 14 पंचे सत्तर करेंगे और 14 छंग चौरासी, सिक्स टाइम्स जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग सिक्स टाइम्स लेकर के जाइए, इसमें से घटाइए, छः में से चार जाएगा दो और आठ में से आठ घटा देंगे, वैल्यू जीरो हो जाएगी। अब हम लोग इसके इसको राइट डाउन करेंगे, फोर को लिखिए और चौदह का पहाड़े में चौबीस में लेकर के जाना है तो सिर्फ और सिर्फ कितनी बार जाएगा, एक बार। दो बार ले जाएंगे तो वैल्यू अट्ठाईस हो जाएगी, जो कि चौदह से ज़्यादा हो जाएगी। तो हम लोग सिर्फ एक बार लेकर के जाएंगे तो वैल्यू चौदह हो जाएगी और चार में से चार घटाएंगे वैल्यू शून्य हो जाएगी और दो में से एक घटाएंगे एक, दस हो गया। चौदह में भाग नहीं जाएगा, हम लोग इस पाँच को यहाँ पर उतारेंगे, पाँच को यहाँ लिखिए और चौदह छंग चौरासी, चौदह सते अट्ठानवे, सात बार जाएगा, आठ बार लेकर के जाएंगे वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी, चौदह सते अट्ठानवे अब यदि पंद्रह में से आठ घटाएंगे वैल्यू सात आ जाएगी। अब यहाँ पे नौ बचा और नौ में से नौ घटा देंगे वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। अब हमारे पास यहाँ पे फोर बचा है, इस फोर को हम लोग यहाँ पर राइट कर लेंगे। फोर को राइट करिए, सेवेंटी फोर हो गया। तो चौदह पाँच पंचे सत्तर फाइव टाइम्स जाएगा, तो यहाँ पे हम लोग सत्तर लिख लेंगे। और इस तरह से हमारा क्या आ गया, शेष चार आ गया। चलिए अब तक हमने नॉर्मल तरीके से डिवाइड किया। अब हम लोग संख्याओं को दशमलव में लेकर के जाएंगे। चलिए एक दो क्वेश्चन हम लोग और सॉल्व करते हैं। आप लोगों को रूल्स क्लियर क्लियर होने चाहिए, सारे रूल्स क्लियर होने चाहिए। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं। चलिए हम लोग डिवाइड करते हैं। चलिए हमारा रूल क्या कहता है, इस तेरह का पहाड़ा हम लोग चौरासी में पढ़ेंगे, आठ में तो जाएगा नहीं, चौरासी में पढ़ेंगे। तो तेरह छंग अठहत्तर और तेरह सत्ते इक्यानवे ज़्यादा हो जाएगा, छः बार लेकर के जाएंगे और तेरह छंग अठहत्तर कर देंगे। अब यहाँ पे अचार में से जा, आठ जाएगा नहीं तो चौदह में से आठ घटाएंगे, वैल्यू सिक्स आ जाएगी। और इस पाँच को यहाँ पे राइट कर लेंगे तो वैल्यू सिक्सटी फाइव हो जाएगी और फाइव टाइम्स जाएगा, तेरह पचे पैंसठ। देखिए ये पूरा पूरा विभाजित हो गया। यहाँ पे हमारा शेषफल कुछ नहीं आया। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। अब अट्ठारह से हमें फिफ्टी सिक्स में डिवाइड करना है तो अट्ठारह तिहाई चौवन तीन बार जाएगा, लिख लीजिए चौवन, और छप्पन में से चौवन घटाएंगे तो दो आ जाएगा, यहाँ पे उनतीस। अब अट्ठारह एक के अट्ठारह एक ही बार जाएगा तो लेकर के जाइए, घटा दीजिए, नौ में से आठ गए एक और दो में से एक गए एक। अब यहाँ पे हम लोग तीन को उतार लेंगे, उतारिए तीन को, एक सौ तेरह हो गया। अट्ठारह पंचे नब्बे, अट्ठारह छक्का एक सौ आठ ज़्यादा हो जा रहा है, पाँच बार जाएगा तो पाँच बार लेकर के जाइए, अट्ठारह छः बार जाएगा, सॉरी छः बार जाएगा, अट्ठारह छक्का एक सौ आठ लिख दीजिए। अब पाँच यहाँ पे बचेगा, अब यहाँ पे दो उतारिए, ये हो जाएगा बावन, तो दो ही बार जाएगा, तीन बार लेकर के जाओगे चौवन चला जाएगा, तो दो ही बार जाएगा। अट्ठारह दूनी छत्तीस उतार लीजिए, बारह में से छः गया छः और चार में से तीन गए एक, यहाँ पे सोलह बचा। लेकिन अब हम लोग इसको और काटेंगे, और काटने के लिए यहाँ पे दशमलव बढ़ाएंगे और यहाँ पे एक शून्य आ जाएगा, तो अट्ठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस आठ बार जाएगा, यहाँ पे एक सौ चौवालीस लिखिए आप लोग।
माइनस करिए, दस में से चार गया छः और पाँच में से चार गया एक सोलह हो गया, नहीं जा रहा भाग तो फिर एक जीरो बढ़ाइए, फिर आठ बार जाएगा। कितनी बार जाएगा? आठ बार। तो फिर से एक सौ चौवालीस आना है, फिर से एक सौ चौवालीस आना है, फिर यहाँ पे कितना बच जाएगा? सिक्सटीन। ठीक है, यानी कि ये ऐसे क्रम चलता जाएगा और यहाँ पर एट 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 ऐसे आता जाएगा। तो हम लोग इसको इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, 362.8 का बार। इसे हम लोग क्या कहते हैं? एट का बार। ये हो गया इसका सॉल्यूशन। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो सत्रह से छियासी में दे, देना है भाग, सत्रह पचे पचासी पांच बार जाएगा तो पचासी लिखिए, यहाँ से एक हो जाएगा छियासी। अब यहाँ से पंद्रह उतारिए, भाग नहीं जा रहा है, पांच उतारने के बाद भी नहीं जा रहा। तो जब इस तरह का केस आता है तो हम लोग यहाँ पे जीरो बढ़ाएंगे और यहाँ से फिर चार उतारेंगे तो सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, सत्रह नवैया एक सौ तिरपन, नौ बार जाएगा तो नौ लिख लीजिए, सत्रह नवैया एक सौ तिरपन एक हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें तीन उतारना है, तीन उतारिए, फिर भाग नहीं जा रहा, फिर भाग नहीं जा रहा है तो जीरो बढ़ाइए और यहाँ से दो भी उतार लीजिए। चलिए एक सौ बत्तीस हो गया तो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस सात बार जाएगा तो लिख लीजिए सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, और यहाँ पे बारह में से नौ घटाएंगे तीन हो जाएगा और दो में से एक घटाएंगे एक। इस तरह हमारे पास शेषफल कितना आ गया? तेरह। और इसको दशमलव में अगर हम काटना चाहें तो इसको दशमलव में भी इस तरह से काटेंगे। चलिए इसको हम एक तरीका और सीख लेते हैं यहाँ पे। अब इसको अगर हम मिश्र संख्या के रूप में लिखना चाह रहे हैं तो कैसे लिखेंगे? जैसे हमारे पास कितना नंबर था, हमारे पास नंबर था eight six five four three two upon seventeen, इतना था। और इसको हम लोग लिख सकते हैं five zero nine zero seven. अब यहाँ पे हम रिमाइंडर लिखते हैं और अपॉन सेवनटीन। बड़ी नंबर है तो कोई दिक्कत नहीं, इसको हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। चलिए एक लोग एक क्वेश्चन हम लोग भिन्न वाला कर लेते हैं, ठीक है। जैसे अगर हम आप समझिए हमारे पास कोई इस तरह का नंबर है, कोई इस तरह का नंबर है, हमने भिन्न वाले में कहा अगर आपके पास कोई यहाँ पे संख्या दी गई, समझिए कोई संख्या दी गई है, कोई संख्या दी गई है, इसको सत्रह से में डिवाइड करना है, तो भिन्न में भी हम इस तरफ से चलते हैं, ऐसे दो नंबर उठाएंगे तो सत्रह पचे पचासी चार पांच बार ज़्यादा हो जा रहा है, तो सत्रह चौका अड़सठ हम लोग चार बार लेकर के जाएंगे। और अब यहाँ पे था चौरासी, और चौरासी में से सत्रह चौका अड़सठ हम लोग घटाएंगे तो चौदह में से आठ घटाएंगे छः और सात में से छः जाएगा एक सोलह और यहाँ पे पाँच है तो हो जाएगा एक सौ पैंसठ और सत्रह का पहाड़ा ऐसे पढ़ना है कि ताकि एक सौ पैंसठ से कम रहे। तो सत्रह नवैया एक सौ तिरपन नौ जा नौ बार जाएगा, नौ बार जाएगा तो फोर्टी नाइन हो गया। अब सत्रह नवैया एक सौ तिरपन हुआ, हमारे पास वैल्यू एक सौ पैंसठ है तो तिरपन से कितना ज़्यादा हो रहा है बारह, उनचास सही बारह बटे सत्रह हम लोग इसको इस तरह से लिख सकते हैं। आप लोग क्वेश्चन को इस तरीके से भी सॉल्व करिएगा। चलिए एक और देखते हैं। जैसे आप समझिए, जैसे आपके पास 96 अपॉन फाइव दिया, जिसको आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे, करिएगा पाँच एक के पाँच और यहाँ से चार बचा तो चार इसके पास लेकर के छियालीस हो गया और पाँच नवा पैंतालीस, एक छियालीस दशमलव बढ़ा करके एक चौथा उसको दस करिए और पाँच दूनी दस, इस तरह से हमने दशमलव में काट लिया। तो इस तरह से आप लोग पढ़िएगा। अगर कोई आप लोगों को डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you guys.